जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel GK with tarun. आज की वीडियो में हम bihar SSC 10+2 का जो वैकेंसी आई हुई थी इसका प्रैक्टिस सेट 2 करवाने जा रहे हैं, जिसमें आपको 100 GK GS MCQ mode में क्वेश्चन होगा। ये फुल डिस्क्रिप्शन के साथ आपको यह सेट प्रोवाइड आपको करेंगे। आप पूरा वीडियो को देखें, बाद में कमेंट जरूर करिएगा लास्ट में कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। यदि इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इससे पहले भी प्रैक्टिस सेट एक करवा चुके हैं, यदि आप वो नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में जाके playlist का लिंक दिया हुआ वहाँ पे वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। देखिए क्वेश्चन नंबर एक, और आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जो भी न्यू स्टूडेंट इस चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दें। देखिए क्वेश्चन नंबर एक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का प्रारूप निम्न में से किसकी अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा तैयार किया गया? मतलब कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो आई है इसका मसौदा जो है किसने तैयार किया है? तो ये ऑप्शन नंबर बी जो है के कस्तूरंगन ने इसका मसौदा तैयार किया, यानी प्रारूप तैयार किया है। देखिए इसका फॉर्मेट जो है पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार है, ठीक है। देखिए 2020 में जो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम जो बदल के शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो आप कहीं कहीं पूछ लिया जाता है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का अब क्या नाम है, तो शिक्षा मंत्रालय है। पहले जो है शिक्षा मंत्रालय ही था, 1986 में नाम बदल के मानव संसाधन विकास मंत्रालय कर दिया गया। फिर 2020 में जो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल के अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। इसे भी ध्यान में आप लोग जरूर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है हर वर्ष इक्कीस इक्कीस जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यूएन द्वारा जो है 2015 से हर वर्ष 21 जून को जो है अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाने की घोषणा किया गया था। बाकी ऑप्शन के साथ जाते हैं। देखिए 18 जून को जो है फादर्स डे मनाया जाता है। 20 जून को जो है विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। 14 जून को जो है विश्व रक्त रक्तदान दिवस मनाया जाता है। तो इसे भी आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। देखिए भारत प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था। तो प्रथम भारतीय साम्राज्य जो है ये चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा स्थापित किया गया था। कौन मौर्य वंश की स्थापना किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, जो धनानंद को हरा के जो है मौर्य वंश की स्थापना किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। धनानंद जो है नंद वंश का शासक था, इसी को हरा के चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। और इस चंद्रगुप्त मौर्य को जो है भारत का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो इसे भी ध्यान में रखिएगा। देखिए बाकी ऑप्शन के साथ जाते हैं तो कनिष्क द्वारा जो है शक संवत चलाया गया था अठहत्तर एडी में, इसे भी ध्यान में रखिएगा आप लोग। देखिए समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त द्वारा जो है, समुद्रगुप्त का एक चीज़ याद रखिएगा कि इनका जो है बीना, ये जो है ये जो थे बीन वीणा बजाने में जो है निपुण थे, इसे भी ध्यान में आप लोग रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं।
देखिए, बाल गंगाधर तिलक द्वारा राष्ट्रीयता को बढ़ावा देने हेतु अखबार निकाला गया था, तो ये केसरी अखबार निकाला गया था, मराठी भाषा में था। और मराठा मराठी मराठा अखबार जो है ये अंग्रेजी भाषा में निकाला गया निकाला गया था। ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही दोनों अखबार निकाला गया था, तो याद रखिएगा केसरी। देखिए, बाल बाल गंगाधर तिलक ने एक दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेके रहूँगा। ये 1916 में लखनऊ अधिवेशन में ये आह्वान किया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो त्रिपुरी संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष जो है राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। देखिए, सुभाष चंद्र बोस और पट्टाभि पट्टाभि सीतारमैया के बीच में जो है एक चुनाव हुआ था जिसमें सुभाष चंद्र बोस ने जीता था। तो बाद में गांधी जी ने चाह रहे थे कि पटा पट्टाभि सीतारमैया को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाए, तो सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया और पट्टाभि सीतारमैया भी नहीं बने, तो उसके स्थान पे जो है राजेंद्र प्रसाद जो है बने थे कांग्रेस के अध्यक्ष। देखिए, उन्नीस सौ उनचालीस में जो है ये त्रिपुरी संकट हो, हुआ था, इसी में सुभाष चंद्र बोस ने त्याग दे दिया था। उन्नीस सौ अड़तीस में जो है कांग्रेस का अधिवेशन हरिपुरा में जो हुआ था, इनका अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किया था। उन्नीस सौ उनचालीस में जो सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की भी स्थापना की थी, तो इसे भी ध्यान में आप लोग जरूर रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। देखिए, आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति था, तो आज़ाद हिंद फौज के प्रथम सेनापति जो थे मोहन सिंह थे, इसे ध्यान में रखिएगा। देखिए, आज़ाद हिंद फौज के प्रेरणादायक और संगठनकर्ता जो है रास बिहारी बोस थे, इसे भी ध्यान में रखिएगा आप लोग। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो है सुपर कमांडर थे आज़ाद हिंद फौज के, तो इसे भी आप लोग एक्स्ट्रा दिमाग में जरूर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके कार्यकाल में क्रियान्वित किया गया था? तो विधवा पुनर्विवाह एक्ट जो लाया गया था अठारह सौ छप्पन में, तो ये लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में आया हुआ था। यह ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयास से ये एक्ट आया हुआ था। और लॉर्ड कैनिंग जो थे ये भारत का भारत का प्रथम वायसराय थे, तो इसे भी आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ जो है मैथ का क्वेश्चन है, इसे आप लोग बना के जरूर चेक करिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आपको पीडीएफ जब मिलेगा टेलीग्राम चैनल पे तो एक बार बना के आप लोग जरूर चेक कर लीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। देखिए, कर्म का सिद्धांत है, कर्म का सिद्धांत जो है ये मिशंस से है, मिशंस से। देखिए, अब बाकी ऑप्शन के साथ जाते हैं तो न्याय का सिद्धांत जो है, न्याय का सिद्धांत जो दिया था महर्षि गौतम ने दिया था। योग का सिद्धांत जो है पतंजलि ने दिया था। देखिए, उसके बाद वे वैशेषिक का सिद्धांत जो है कणाद मुनि ने दिया था। और सांख्य का सिद्धांत जो है कपिल मुनि ने दिया था। और स्यादवाद का सिद्धांत जो है महावीर ने दिया था। तो इतना टर्म आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर दस, ऋतु ऋतुएं क्यों होती है? तो ऋतुएं जो होती है, मौसम जो परिवर्तन होता है क्यों होती है? क्योंकि जो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो है पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर परिभ्रमण परिभ्रमण करने के कारण जो है ऋतुएं होती है। देखिए एक चीज़ और याद रखिएगा, तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च को जो है दिन और रात बराबर होती है। आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं।
देखिए ग्रीनविच किस देश में अवस्थित है? तो ग्रीनविच जो है यूके में अवस्थित है, ठीक है। और देखिए टोटल टाइम जोन की बात करें तो ग्रीनविच टाइम जोन है तो टोटल टाइम जोन जो है चौबीस टाइम जोन है और जीएमटी जो है लंदन के पास है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और सबसे ज़्यादा टाइम जोन जो है फ्रांस में है बारह, इसे भी ध्यान में आप लोग जरूर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्न तत्वों में से कौन से भूप्रकृति में क्रमशः अधिकतम और निम्नतम मात्रा में पाए जाते हैं? तो भूप्रकृति पे जो है सबसे अधिक और सबसे कम जो है कौन सा तत्व पाया जाता है? देखिए एक आपको ये पता है सीरीज, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है, तब सिलिकॉन, तब एल्युमिनियम, तब आयरन, तब कैल्शियम, सोडियम, पोटासियम और मैग्नीशियम। सबसे अधिक ऑक्सीजन जो छियालीस दशमलव छः छः जीरो प्रतिशत पाया जाता है और मैग्नीशियम सबसे कम पाया जाता है भूपृष्ठ पे। तो ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो आइए देखते हैं, देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन, कम सबसे कम जो है मैग्नीशियम, ऑक्सीजन छियालीस दशमलव छः जीरो प्रतिशत पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह जो है मैथ का क्वेश्चन है, इसे बनाइएगा तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको इसका पीडीएफ जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। देखिए दादर और नागर हवेली भारत में निम्न में से किन राज्यों के बीच स्थित है? तो दादर नागर हवेली जो है भारत के किन राज्यों के बीच में स्थित है? तो ये गुजरात और महाराष्ट्र राज्य के बीच में जो है दादर और नागर हवेली स्थित है। दादर नागर हवेली की को स्थापित जो है ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था और दो हज़ार छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को जो है दादर एवं नागर हवेली तथा दमन द्वीप को मिला के एक कर दिया गया है, जिसकी राजधानी जो है दमन है। इतना ध्यान में जरूर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, मिलान करने वाला है, इधर है बहुउद्देशीय परियोजना, इधर है नदी, नदी किस नदी पे है? देखिए इडुक्की परियोजना, इडुक्की परियोजना जो है आपको पेरियार नदी पे है। उसके बाद माता टीला परियोजना ये आपको बेतवा नदी पे है। नागा अर्जुन सागर परियो सागर जो है ये कृष्णा नदी पे है। और पोचामबद परियोजना जो है गोदावरी नदी पे है, ठीक है। देखिए इडुक्की परियोजना जो है केरल में है, माता टीला परियोजना जो है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का संयुक्त परियोजना है, नागार्जुन सागर परियोजना जो है आंध्र प्रदेश का है और पोचामबद परियोजना जो है तेलंगाना का है। तो इसे ध्यान में रखिएगा और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जब मिलान कीजिएगा तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर निकल के आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। देखिए स्थानांतरणशील कृषि के संदर्भ में सत्य कथनों की पहचान करें। तो स्थानांतरण कृषि के संदर्भ में जो सत्य कथन कौन सा है, चार ऑप्शन दिया है, इसमें से कौन सा सत्य कथन है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो जो है सही है स्थानांतरणशील कृषि के बारे में। तो देख लेते हैं, देखिए इसमें भूमि की जुताई नहीं नहीं की जाती है, सही है। इसमें वनों को साफ कर या जलाकर कृषि की जाती है, सही है। तो यही एक ऑप्शन नंबर एक और दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए स्थानांतरणशील कृषि जो है पर्यावरण के लिए नुकसानदायक होता है, इसे भी ध्यान में आप लोग रखिएगा। देखिए स्थानांतरण कृषि को जो है श्रीलंका में चेना के नाम से जाना जाता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान में रख सकते हैं। एक क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्रथम तेल परिष्करण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो प्रथम तेल संयंत्र परिष्करण, परिष्करण संयंत्र जो है ये डिगबोई में स्थापित किया गया, यह एशिया का सबसे पुराना भी है, ठीक है, जो असम में पड़ता है, 1901 ईस्वी में स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रीय पार्क भारत का सर्वप्रथम स्थापित किया था? तो भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय पार्क जो है जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिम कार्बेट नेशनल पार्क को जो है 1936 ईस्वी में स्थापित किया गया था। बाकी देख लेते हैं ऑप्शन, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है कर्नाटक में है, जिम कार्बेट जो है उत्तराखंड में है, वेल वेलवादार जो है झारखंड में है, पेरियार जो है केरल में है। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। तो काली मिट्टी का विस्तार जो है इन तीनों राज्य में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, इन तीनों राज्य में जो है काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। काली मिट्टी को जो है रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है और काली मिट्टी का अंतर्राष्ट्रीय नाम जो है चार नोजम मिट्टी भी कहा जाता है। इसे भी ध्यान में रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। देखिए, अम्लीय वर्षा पर्यावरण में निम्न प्रदूषण से होती है। तो अम्लीय वर्षा जो है पर्यावरण में किसकी वजह से होती है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो है नाइट्रोजन के ऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से जो है अम्लीय वर्षा पर्यावरण के लिए प्रदूषण है। देखिए अम्लीय वर्षा का पीएच मान जो है 5.6 होता है, तो इसे भी ध्यान में रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, राष्ट्रीय प्रतीक में सिंहों की संख्या कितनी है? तो राष्ट्रीय प्रतीक में सिंहों की संख्या जो है चार होती है, ठीक है, इसे ध्यान में रखिएगा। और गंगा को जो है राष्ट्रीय नदी चार नवंबर 2008 को, को माना था, माना गया है। ये क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस, किस तिथि से संविधान सभा का अंतरिम संसद के रूप में आविर्भाव हुआ था? तो अंतरिम संसद के रूप में जो आविर्भाव हुआ था ये 26 जनवरी 1950 को हुआ था। देखिए हमारा संविधान जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनके तैयार हुआ था और अंतिम बैठक जो है संविधान के लिए यह 24 जनवरी 1950 को हुआ था अंतिम बैठक। और संविधान पे टोटल जो है दो सौ चौरासी व्यक्तियों का जो है हस्ताक्षर है, इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं एडिशनल जानकारी में। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाता है? तो वित्त आयोग के प्रत्येक सिफारिश को जो है संसद के समक्ष जो है भारत के राष्ट्रपति रखवाते हैं। ये देखिए ये जो है आर्टिकल दो सौ इक्यासी में ही कहा गया है कि वित्त आयोग की, की प्रत्येक सिफारिश को जो है राष्ट्रपति संसद के समक्ष रखवाता है। आर्टिकल दो सौ इक्यासी यही बात कहता है। तो ये आर्टिकल दो सौ इक्यासी हो गया और वित्त आयोग जो है आर्टिकल दो सौ अस्सी में है, इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं। देखिए संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वादा नहीं करती है? तो कौन सा प्रस्तावना जो है कौन सा उपलब्ध कराने का वादा नहीं करता है? तो ऑप्शन के अनुसार जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पूजा की समानता जो है प्रस्तावना में सबको एक समान वादा करने का जो है नहीं करती है, पूजा का समानता। बाकी जो है सामाजिक न्याय, राजनीतिक न्याय और विचार की स्वतंत्रता जो है प्रस्तावना में ये वादा करता है व्यक्तियों को देने का। देखिए प्रस्तावना को जो है संविधान सभा द्वारा 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकारा गया था और प्रस्तावना को जो है डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। आइए क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। देखिए निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए और नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। ये चार ऑप्शन है, इसमें से कह रहा है कि कौन सा कथन सही है, जो सही है उसी को बता देते हैं। देखिए ऑप्शन इसके अनुसार जो है right answer option number B हो जाएगा, एक और तीन, एक और तीन। तो देख लेते हैं, पहले एक देख लेते हैं। सम, देखिए संपत्ति का अधिकार अब मूलभूत अधिकार नहीं है, तो सही है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संशोधन द्वारा धर्मनिरपेक्ष समाजवाद तथा अखंडता को जोड़ा गया, ये भी सही है। देखिए बाकी दो और चार गलत है, उसको भी देख लेते हैं क्यों गलत है। देखिए राज्यसभा एक धन बिल को रोक सकती है, देखिए राज्यसभा जो धन बिल को नहीं रोक सकती है, केवल चौदह दिनों के लिए ही रोक सकती है। और चौदह दिन पंद्रहवां दिन ऑटोमेटिक जो है ये पास होकर राष्ट्रपति के पास चले जाता है। और चार है, संसद के दोनों सदनों में कोई विवाद लोकसभा अध्यक्ष की व्यवस्था द्वारा सुलझाया जा सुलझाया जा सकता है। देखिए संसद में कोई भी साधारण विधेयक के लिए कोई भी विवाद होता है लोकसभा और राज्यसभा के प्रति, राज्यसभा में, तो इसको एक संयुक्त बैठक राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है, जो संयुक्त बैठक जो आर्टिकल 108 में दिया गया है, जिसकी अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दें। देखिए राष्ट्रपति शासन घोषित किया किया जा सकता है। देखिए राष्ट्रपति शासन जो घोषित किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो दिया है राज्यपाल के लिखित सिफारिश पर राष्ट्रपति इस बात से सहमत हो कि राज्य का शासन संविधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चल रहा है तो राज, तो राष्ट्रपति किसी भी राज्य में राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन लगा सकता है। देखिए राष्ट्रपति शासन जो है आर्टिकल 356 में दिया गया है, भाग 18 में, ठीक है। और राष्ट्रपति शासन सबसे पहली बार जो है पंजाब में जून उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में लगा था, जिस टाइम पंजाब में जो सरकार थी भार्गव सरकार थी, ठीक है। और बाकी याद रखिएगा भाग 18 में जो है तीन सौ बावन भी है, तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात है और 360 भी है वित्तीय आपात, तीनों आपात जो है राष्ट्रपति का भाग 18 में दिया गया है, तो इसे भी ध्यान में रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से विषय है जिन पर कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों के अनुसमर्थन से ही संविधान संशोधन संभव है? तो कौन सा जो है आधे से अधिक समर्थन होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, एक दो तीन जो है सही हो जाएगा। तो देख लेते हैं, तो राष्ट्रपति का निर्वाचन के लिए आधे से अधिक जो है विधानमंडलों का समर्थन चाहिए। संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व करना है यदि राज्यसभा में करना है तो इसमें चाहिए। उसके बाद सातवीं अनुसूची में कोई भी कोई भी सूची को ऐड करना या निकालना है तो आधे से ज़्यादा जो है राज्य विधानमंडल का अनुसमर्थन जरूरी है। तो एक दो तीन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। देखिए संविधान संशोधन जो है आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में दिया गया है और ये भाग यदि पूछा जाता है तो भाग बीस में इस चीज़ की चर्चा किया गया है। आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं अब। देखिए ध्यान आकर्षण सूचना यानी के प्रावधान ने निम्नलिखित में से किसके क्षेत्र को सीमित करता है? तो ध्यान आकर्षण सूचना जो है किसके प्रावधान को जो है सीमित करता है? तो ये अल्पावधि होता है। ये देखिए ध्यान आकर्षण सूचना क्या होता है, संसद में जब जब भी कोई देश में कोई ज्वलंत मुद्दा होता है, जैसे अभी फिलहाल में मणिपुर में जो घटना घटा था उनको संसद में उठाना है तो वही होता है ध्यान आकर्षण सूचना, जो अल्पावधि के द्वारा इसकी चर्चा की जाती है। तो यही पूछा जा रहा है। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए शून्यकाल जो है प्रश्नकाल के बाद जो है शून्यकाल आरंभ होता है, ठीक है। और शून्यकाल जो है लोकसभा में बारह से एक बजे के बीच में और राज्यसभा में जो है ग्यारह से बारह बजे के बीच में जो है राज्यसभा में ये शून्यकाल होता है। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं एडिशनल जानकारी के, के लिए। आइए क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत अग्रदूत किसको कहा कहा जाता है? तो उदारीकरण का अग्रदूत जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब उदारीकरण लाया गया था इस टाइम ये वित्त मंत्री थे, ठीक है। देखिए उदारीकरण की घोषणा जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा जो है चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को किया गया था। तो इसे ध्यान में रखिएगा। इसे एलपीजी उदारीकरण भी कहा जाता है या रॉ मनमोहन मॉडल भी कहा जाता है या नई नीति आयोग, नई नीति आयोग भी कहा जाता है। तो इसे भी ध्यान में रखिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तीस जो है मैथ का क्वेश्चन है। जब आप पीडीएफ आपको मिलेगा मेरे टेली telegram channel पे तो इसे आप बना के चेक करिएगा क्वेश्चन नंबर तीस को, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पंद्रह हज़ार। एक क्वेश्चन नंबर इकतीस देख लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। यदि वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर दें। देखिए नीति आयोग के संरचना से संबंधित सत्य कथन पर विचार कीजिए। तो नीति आयोग के, के बारे में जो है कौन सा कथन जो है सही है तो उसको देखना है। तो देखिए इसका राइट आंसर दो कथन है, दोनों कथन में जो है केवल एक कथन सही है। तो देख लेते हैं पहला एक कथन। देखिए गवर्निंग काउंसिलिंग के सदस्य सभी मुख्यमंत्री केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल या प्रशासक होते हैं, तो ये नीति आयोग में सही है। दूसरा दिया है ये गलत क्यों है दो नंबर, तो उसको देखते हैं। देखिए नीति आयोग के पदेन सदस्य सात केंद्रीय मंत्री होते हैं। देखिए नीति आयोग के पदेन सदस्य जो है सात केंद्रीय मंत्री नहीं होते, सिर्फ चार होते हैं। और नीति आयोग के अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री खुद होते हैं, ठीक है। और नीति आयोग जो है योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था, जिसकी नीति आयोग की फॉर्मेशन जो है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को किया गया था। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। और कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा नीति आयोग के अभी उपाध्यक्ष कौन है, तो उस कमेंट करके आप लोग जरूर बताइए। क्वेश्चन नंबर इकतीस लिख के कमेंट करिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस जो है ये भी मैथ का क्वेश्चन है, इसे भी आप लोग बना के जब पीडीएफ मिलेगा तो बना के चेक करिएगा। टेलीग्राम पीडीएफ मिलेगा बना के जरूर चेक करिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखते हैं।
देखिए, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना, बढ़ावा देना क्या कहलाता है? तो तीनों ऑप्शन जो है यही कहलाता है उपयुक्त सभी नीतियों को। देखिए क्या क्या है, निजीकरण नीति को, वैश्वीकरण नीति को, उदारीकरण नीति को। इन तीनों नीतियों के कारण जो है बहुराष्ट्रीय कंपनियों को जो है प्रोत्साहन दिया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं। देखिए, भारतीय रुपया पूर्णतः परिवर्तनीय है। तो भारतीय रुपया पूर्णतः परिवर्तनीय है कैसे? देखिए तीन ऑप्शन है, इसमें दिया कौन सा कथन सही है, तो कथन जो है सिर्फ तीन सही है, तो तीन देख लेते हैं पहले। देखिए, भुगतान शेष के चालू लेखा के संबंध में जो है भारतीय रुपया पूर्णतः परिवर्तनीय है, तो ऑप्शन नंबर सी तीन इसका सही हो जाएगा, इसके सी केवल सी। आइए क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। देखिए देखिए ये सम्मिलित करने वाला सूची वन को सूची टू से, इधर दिया है सिद्धांत, इधर दिया है कौन वैज्ञानिक किए किया गया था, किसके द्वारा किया गया था। देख लीजिए, विद्युत चुंबकीय चुंबक तत्व, तो ये जो है आपको फेराडे के द्वारा किया गया था। अनुवांशिकता का सिद्धांत जो है ये आपको मेंडल के द्वारा किया गया था, मटर पे किया गया था ये चीज़। जड़त्व का नियम जो है आपको न्यूटन के द्वारा दिया गया था। और प्राकृतिक वर्णवाद जो है डार्विन के द्वारा दिया गया था। तो इसे आप मिला मिलाइएगा तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। आइए क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं। अब देखिए, जब कठोर जल पूर्णतः वाष्पीकृत हो जाता है तो पात्र में सफ़ेद ठोस बचा रह जाता है, यह निम्नलिखित में से किनकी उपस्थिति के कारण होता है? देखिए, जब कठोर जल जो है वाष्पीकृत पूर्णतः हो जाता है तो पात्र में जो कोई भी बर्तन में सफ़ेद ठोस बच जाता है तो वह क्या कहलाता है? देखिए ये तीनों जो है कहलाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। तो देख लेते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड, इन तीनों का उपस्थिति वो व्हाइट में रहता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। कैप्सूल का आवरण बना होता है, कैप्सूल का जो बाहरी हिस्सा होता है वो किसका बना रहता है? तो ये स्टार्च का बना हुआ रहता है। स्टार्च, स्टार्च जो है एक पॉलीसेकेराइड है जिसका सूत्र होता है C six H ten O five, इधर एन एन होता है, जितना एन होगा वो गुना हो जाएगा। देखिए ऑप्शन के अनुसार जाइएगा तो सेल्यूलोज, सेल्यूलोज का जो है, सेल्यूलोज का पाचन मानव शरीर में नहीं होता, ये जानवरों में होता है और कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति जो है सेल्यूलोज का बना हुआ रहता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। कभी कभी पूछ लिया पूछ लिया जाता है कि सेल्यूलोज का पाचन किस मानव शरीर में होता है या नहीं, तो ये आप लोग नहीं करिएगा। एक क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखते हैं। विद्युत अपघटन में ऑक्सीजन ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन होता है, तो विद्युत अपघटन में ऑक्सीकारक जो है ये एनोड पे होता है, एनोड पे, एनोड पे जो है पॉजिटिव चार्ज होता है और कैथोड पे जो है अपकरण यानी रिडक्शन होता है, कैथोड पे जो है निगेटिव चार्ज होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखिए, एथिलीन अणु की आकृति होती है, तो एथिलीन अणु की आकृति जो है समतल त्रिकोणीय होती है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एथिलीन अणु, एथिलीन का सूत्र होता है सी टू एच फोर, इसका जब बनेगा तो इस तरह का होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं।
देखिए भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट छोड़ा गया था। तो भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट जो है बीकानेर से छोड़ा गया था 17 मार्च 1988 ईस्वी को, तो इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा एक वह प्रोग्राम है जो उच्च स्तर भाषा को मशीनी में बदलता है? तो कंप्यूटर में जो है उच्च स्तर भाषा को जो है मशीन भाषा में जो है जो बदलता है उसको क्या कहता है? उसको जो है संकलक कहलाता है। ये इंग्लिश में बोलिएगा तो कंपाइलर, कंपाइलर कहते हैं। देखिए समुच्चयक या असेंबलर, इस ये जो है लिखे हुए भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है, तो इसे भी ध्यान में ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। देखिए देखिए ये फॉर्मेशन केमिकल केमिकल फार्मूला दिया हुआ है, इसमें पूछा जा रहा है इस यौगिक का प्राथमिक अनुलग्न है, तो इसका प्राथमिक अनुलग्न जो है टू इन है, टू इन, इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 43 देखिए, रडार का प्रयोग किया जाता है। काफ़ी बार बताया हुआ है रडार का प्रयोग जो है रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति तथा अवस्थिति ज्ञात करने के लिए किया जाता है। और रडार का फुल फॉर्म जो होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग होता है। और रडार का आविष्कार जो है रॉबर्ट वाटसन ने किया था, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मनुष्य में प्राकृतिक रूप में नहीं होता है? तो मनुष्य में जो प्राकृतिक रूप में नहीं होता है उस ऑप्शन के अनुसार जो है सीसा हो जाएगा। बाकी जो है तांबा, जस्ता, आयोडीन जो है मानव शरीर में प्राकृतिक रूप में होता है। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है। खून के थक्के को पता लगाने पता लगाने के लिए जो है सोडियम 24 का प्रयोग किया जाता है, सोडियम 24 का। बाकी ऑप्शन के साथ साथ जाते हैं तो देखिए आर्सेनिक 74 का जो उपयोग है ट्यूमर का पता लगाने के लिए किया जाता है। कोबाल्ट 60 का जो साठ का प्रयोग जो है रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। और आयोडीन 131 का जो उपयोग है यह थायराइड ग्रंथि के उपचार में लाया जाता है। उसके बाद लोहा उनसठ यानी आयरन उनसठ का प्रयोग जो है अरक्तता रोग को पता लगाने के लिए किया जाता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। 46 नंबर है, एक प्रोटॉन तथा एक इलेक्ट्रॉन को जिनका वेग एक समान है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र से होकर ले जाया जाता है। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा सही है? चार कथन दिया है तो चार में से कथन एक ही सही है। तो क्या दिया है? देखिए प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन पर समान और विपरीत बल होते हैं, तो ये कथन एक सही हो जाएगा। देखिए चुंबकीय क्षेत्र का एसआई यूनिट जो है टेस्ला होता है, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखते हैं। देखिए देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, नवजात शिशु को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन निम्नलिखित में से किस रोग से प्रतिरक्षा करने के लिए दिया जाता है? तो ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन जो है नवजात शिशु को दिया जाता है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कुकर खांसी, टिटेनस और डिप्थीरिया के बचाव के लिए नवजात शिशु को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन दिया जाता है, जिसे डीपीटी भी कहते हैं, डीपीटी, ठीक है, तो इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, काफ़ी बार बताए हुए हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस और काफ़ी आसान भी क्वेश्चन है, इसमें पूछा जा रहा है कि गहरे समुद्र के गोताखोर निम्न में से किस एक गैस मिश्रण का उपयोग करते हैं? तो, तो गहरे समुद्र में जाने के लिए गोताखोर जो है किस गैस मिश्रण का उपयोग करते हैं? तो ये हीलियम और ऑक्सीजन के मिश्रण का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास देखिए, खानों में विस्फोटों का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? तो खानों में जो विस्फोट होता है उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? तो ये मीथेन का हवा में मिलना जो है ये खानों में विस्फोट का महत्वपूर्ण कारण है। देखिए मीथेन का सूत्र होता है सी एच फोर, जिसे मार्श गैस भी कहा जाता है। देखिए बायोगैस जो है मीथेन प्लस कार्बन डाइऑक्साइड के मिश्रण को जो है बायोगैस कहलाता है, कहा जाता है। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आपको बताएंगे। देखिए भारहीनता में जल को किस विधि द्वारा गर्म किया जाता है? तो भारहीनता में जल को जो है विकिरण विधि द्वारा जो है गर्म किया जाता है। भारहीनता मतलब जल में कोई वस्तु को किए तो विकिरण द्वारा जो है उसको गर्म किया जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, जब आंख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? तो आंख में जब धूल जाता है तो कौन सा अंग जो है सूज जाता है? तो ये नेत्र श्लेष्मा जो है सूज जाता है, जिसे इंग्लिश में कंजक्टिवा भी कहते हैं। और देखिए नेत्रदान में जो है कॉर्निया भाग दिया जाता है, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर बावन देखते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर के को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने में सहायता करते हैं? तो रोगों से प्रतिरक्षा करने के लिए कौन सा जो है सहायता करता है? तो ये डब्ल्यू बी सी करता है, यानी श्वेत रक्त, श्वेत रुधिर रुधिर कोशिका जो है W B C white blood corpuscles जो है सहायता करता है, जिसे सैनिक भी कहा जाता है रक्त का। ठीक है, देखिए लाल रुधिर कोशिका यानी आर बी सी का मुख्य कार्य जो है ये कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना, वहां से कार्बन डाइऑक्साइड को लेना। तो इसे ध्यान में आप लोग मोटा मोटी ही रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर तिरपन देखते हैं। देखिए त्वचा का रंग निर्धारित करने वाले वर्ण वर्णिक मेलानिन, सबसे पहले याद रखिएगा त्वचा का रंग जो निर्धारित होता है वह मेलानिन की वजह से होता है। और पूछा आगे कहा रहा है कि के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो मेलानिन के में जो है कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन नंबर दो कथन सिर्फ सही है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो देख लेते हैं। देखिए यह पराबैंगनी प्रकाश के लिए अपारदर्शक होता है, ये मेलेनिन त्वचा के लिए। देखिए त्वचा में जो है, है ज़्यादा मेलेनिन होगा तो त्वचा का रंग काला हो जाता है, ठीक है। और कम यदि मेलेनिन शरीर में पाया जाता है जिससे बाल का बाल जो है सफ़ेद हो जाता है। मेलेनिन की वजह से, मेलेनिन की कमी से ही बाल सफ़ेद होता है। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए, वास्तविक सूर्योदय सूर्योदय के, के थोड़ा पहले दृश्यमान होता है। देखिए वास्तविक सूर्योदय से पहले जो है वह दृश्यमान होता है, उसे क्या कहता है? तो उसे वायुमंडलीय अपवर्तन कहलाता है। थोड़ा सा लाल लाल दिखाई देता है तो वह वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। आइए क्वेश्चन नंबर आप पचपन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पचपन जो है काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए दिया निम्नलिखित संस्थानों पर विचार कीजिए और पूछा जा रहा है कि तीन संस्थान दिया हुआ है, इसमें पूछा रहा है कौन जो है अहमदाबाद में स्थित है। देखिए अहमदाबाद में स्थित जो है ऑप्शन नंबर बी एक और दो है। देखिए क्या है, देखिए भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला और अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र जो है अहमदाबाद में स्थित है। बाकी तो ऑप्शन तीन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि जो है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है यह तिरुवनंतपुरम में स्थित है। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख अंग नहीं है? तो संयुक्त यानी यूएन का जो है प्रमुख अंग नहीं है, तो ऑप्शन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। खाद्य एवं कृषि संगठन जो है ये संयुक्त राष्ट्र महासंघ का प्रमुख अंग नहीं है। देखिए संयुक्त राष्ट्र का जो है छः मुख्य रूप से अंग है, तो देख लेते हैं बाकी। देखिए तीन तो यहीं पे दिया हुआ है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, न्याय परिषद, एक याद रखिएगा सुरक्षा परिषद, चौथा पांचवा है महासभा, छठा है सचिवालय। ठीक है, तो संयुक्त यूएन का जो छह अंग होते हैं, छह अंग बता दिए। देखिए महासभा को जो है लघु संसद भी कहा जाता है और इसमें जो है टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, पाँच पाँच के पास तो वीटो रहते हैं और दस जो है दो साल में परिवर्तित होते रहते हैं। ठीक है, देखिए ऑप्शन नंबर डी, देखिए खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय जो है रोम में स्थित है, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखते हैं। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दें। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखते हैं। भारत सदस्य नहीं है, तो भारत जो है इसमें चार दिया है संगठन, किसका सदस्य नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन का जो है भारत सदस्य नहीं है, बाकी ये तीनों का सदस्य है। देखिए तो किसका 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 देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ नेशन यानी देश के राष्ट्रकुल का सदस्य है, सार्क का सदस्य है, नेम का संग का जो है भारत सदस्य है। देख लेते हैं, देखिए कॉमनवेल्थ नेशन का फॉर्मेशन जो है गठन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस को। सार्क का गठन जो है आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। नेम का गठन जो है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। एक क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए glimpses of world history पुस्तक के रचयिता कौन है? इस पुस्तक के रचयिता जो है जवाहरलाल नेहरू हैं। एक पुस्तक और इनके द्वारा लिखा गया है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, काफ़ी पुस्तक लिखा गया है, एक याद रखिएगा डिस्कवरी ऑफ इंडिया भी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ही लिखा गया है। देखिए अब्दुल कलाम आज़ाद जो है भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे, तो देखिए अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा एक पुस्तक लिखा गया है इंडिया मीन्स फ्रीडम, ये पुस्तक जो है अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखा गया है। देखिए एस राधाकृष्णन के द्वारा पुस्तक लिखा गया है, याद रखिएगा इंडियन फिलोसफी धर्म और समाज जो है इन दो पुस्तक जो है एस राधाकृष्णन के द्वारा लिखा गया है, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन देखते हैं। देखिए फिफ्टी नाइन थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दें।
देखिए इसरो का पूर्ण रूप है, इसरो काफ़ी बार पता है, इसरो का पूर्ण रूप जो है Indian space research research organisation जो है इसरो का फुल फॉर्म है। इसरो का गठन जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था, तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, विश्व खाद्य दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य दिवस प्रतिवर्ष जो है सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को जो है विश्व एलर्जी जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। बाकी जो है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस जो है प्रतिवर्ष चौदह नवंबर को मनाया जाता है, इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखते हैं। देखिए भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक का हॉकी खेलों में भाग किस वर्ष लिया था? तो ओलंप ओलंप हॉकी का ओलंपिक खेलों में भारत ने सर्वप्रथम कब भाग लिया था? तो ये उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में लिया था, एम्स्टर्डम ओलंपिक में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बासठ देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार केवल साहित्य से संबंधित है? तो ऑप्शन के अनुसार जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार सिर्फ जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, जिसको उन्नीस सौ चौंसठ में बना था, उन्नीस सौ पैंसठ से इसे दिया जाने लगा। बाकी देख लेते हैं, पुलित्जर पुरस्कार जो है पत्रकारिता क्षेत्र में दिया जाता है, उन्नीस सौ सत्रह में इसकी शुरुआत हुई थी। मैग्सेसे अवार्ड जो है उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी शुरुआत हुई है। भारत रत्न की शुरुआत जो उन्नीस सौ चौवन में हुई है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, भारत में सूफी संप्रदाय का संस्थापक किसे माना जाता है? तो भारत में सूफी संप्रदाय के संस्थापक को जो है ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को माना जाता है। देखिए सूफी संप्रदाय से कुछ टर्म याद रखिएगा, इसकी जो है आगमन जो है ग्यारह सौ नब्बे से बिरानवे ईस्वी के बीच में हुआ है अजमेर में। देखिए सूफी संप्रदाय के गुरु को जो है पीर कहा जाता है, शिष्य को जो है मुरीद कहा जाता है, और सूफी संप्रदाय जो रहते थे उसके निवास स्थान को जो है खानकाह कहा जाता है। तो इसे भी ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौंसठ जो है मैथ का क्वेश्चन है, जब आपको इसका पीडीएफ मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, इसे बना के चेक करिएगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दस सौ पैंतीस। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए, भारत में शहरी जनसंख्या प्रतिशत, भारत में शहरी जनसंख्या प्रतिशत जो है इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। आइए क्वेश्चन नंबर अब छप्पन देख छियासठ देखते हैं। देखिए डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम किसके संश्लेषण में कम आता है? तो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो है ये न्यूक्लियोटाइड्स को संश्लेषण में कम है, न्यूक्लियोटाइड्स के संश्लेषण में जो है कम आता है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखिए, कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब उसका भार, देखिए कर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा, कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब उसका भार होता है ऑप्शन नंबर सी, अमीरों की तुलना में गरीब पर बहुत अधिक पड़े कर, तो जी कर का जो प्रतिगामी प्रभाव पड़ता है। इसके लिए सरकार जो है कुछ नीति लाई है, याद रखिएगा, ये नया करंट का यदि हो सकता है आपने कभी पूछ लिया जाए। देखिए जीरो से तीन लाख प्रतिवर्ष कोई व्यक्ति कमाता है तो उसको जीरो परसेंट टैक्स लगेगा, तीन से छः लाख के बीच में कमाता है तो उसको पाँच परसेंट टैक्स लगेगा, उसके बाद छः से नौ लाख के बीच में कमाता है उसको दस परसेंट टैक्स लगेगा, और नौ से बारह लाख के बीच में कमाता है तो उसे पंद्रह परसेंट टैक्स लगेगा, और बारह से पंद्रह लाख के बीच में कमाता है तो उसे बीस परसेंट टैक्स लगेगा, और पंद्रह परसेंट से ऊपर जो कमाता है उसको तीस परसेंट जो है, पंद्रह लाख से ऊपर जो कमाता है उसको तीस परसेंट टैक्स लगेगा। तो ये डाटा आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी बार पूछ लिया जाता है, ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप में, आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगा। देखिए, निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं करता, तो कौन सा जो है नहीं करता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, जो कि है सल्फर डाइऑक्साइड जो है ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं करता है। देखिए सल्फर डाइऑक्साइड जो है और नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड जो है ये अम्लीय वर्षा का कारण है। अम्लीय वर्षा का पीएच मान जो है फाइव पॉइंट सिक्स होता है, बताए हुए हैं इसी में। देखिए बाकी ओजोन जिसका सूत्र होता है O three, methane C H four और कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू जो है ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारक है। इन, इन तीनों में जो है मुख्य कारक जो है सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड, इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखिए, ग्लोबल पाँच सौ पुरस्कार दिए जाते हैं, तो ग्लोबल ग्लोबल पाँच सौ पुरस्कार जो है ये पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए जो है दिया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर सत्तर देखते हैं। देखिए निम्न में से किस स्तंभ अभिलेख में वासुदेव श्री कृष्ण का प्रारंभिक उल्लेख पाया जाता है? तो श्री कृष्ण का प्रारंभिक उल्लेख जो है यह गुरुर स्तंभ अभिलेख में पाया जाता है, जो कि मध्य प्रदेश में है। देखिए सर्वप्रथम जो है श्री कृष्ण का खोज जो किया गया था यह छांदोग्य उपनिषद में किया गया था। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिए, देखिए रेखागणित संबंधी सिद्धांतों के प्रतिपादन तथा विकास का प्रधान श्रेय निम्न में से किसे दिया जाता है? तो इसे जो है बोध बोधायन को दिया जाता है, बोधायन को दिया जाता है। देखिए आर्यभट्ट जो है बाकी ऑप्शन के साथ जाते हैं, आर्यभट्ट जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल का जनक इसे कहा जाता है आर्यभट्ट को। वारामिहिर जो है ये फलित ज्योतिष के विज्ञान इसे कहा जाता है। एक क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देखते हैं। देखिए महमूद गजनवी के आक्रमण के समय कौन प्रसिद्ध लेखक उसके साथ भारत आया था? तो महमूद गजनवी जब भारत आक्रमण किया तो उनके साथ जो है कौन सा प्रसिद्ध लेखक जो है भारत भारत आया था साथ में? तो ये अलबरूनी आया था। अलबरूनी अलबरूनी ने एक पुस्तक लिखा तारीख उल हिंद या किताबो उल हिंद जो है अलबरूनी के द्वारा लिखा गया, जिसमें भारत के समाज के बारे में दशा बताया गया है। ठीक है, तो इसे याद रखिए। देखिए ये चारों जो है ये महमूद गजनवी के ही दरबार में रहते थे। फिरदौसी, फारूकी, अलबरूनी, उतबी, ये चारों जो है महमूद गजनवी के दरबार में ही रहते थे। देखिए फिरदौसी के द्वारा एक पुस्तक लिखा गया है शाहनामा, इसे याद रखिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, शेरशाह के समय तांबे के दाम और चांदी के रुपये की विनिमय दर क्या थी? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा चौंसठ अनुपात एक, चौंसठ अनुपात रेशियो एक, चौंसठ रेशियो एक में जो था ये था तांबे का दाम और रुपये का, चांदी के रुपये का था। यदि चौंसठ को यदि तांबे दीजिएगा तो एक चांदी आपको मिलेगा। आइए क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखते हैं।
यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दें। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए चौहत्तर नंबर, हौवा हौवा आंदोलन किस प्रकृति का था? देखिए हवा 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 हुआ आंदोलन जो है ये क्रांतिकारी धार्मिक प्रवृत्ति का जो था, यदि प्रकृति का था। हौवा हौवा आंदोलन जो है वियतनाम में स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। इसके प्रमुख नेता जो थे ह्यून फू सो थे, इसे ध्यान में रखिएगा आप लोग। आइए क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखते हैं। मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हनोई समझौता के नाम से जाना जाता है, जिसमें वियतनाम को एक फ्री कंट्री का दर्जा दिया गया था। हनोई जो है वियतनाम की राजधानी है। आइए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखते हैं। निम्न में से किसी ने वर्ष 1921 ईस्वी में रूस में नई आर्थिक नीति को लागू किया था? तो रूस में नई रूस में जो है उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में रूस में नई आर्थिक नीति को जो लागू किया था वो लेनिन थे। लेनिन जो है ये बोल्शेविक दल के नेता थे। इसने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो है एक नारा दिया था, युद्ध का अंत करो। तो इसे भी ध्यान में रखिए रखिएगा, कौन नारा दिया था युद्ध का अंत करो? लेनिन ने। स्टालिन को जो है आधुनिक रूस का निर्माता कहा जाता है। देखिए ट्रॉट्स्की को जो है इसने लाल सेना का गठन किया था। देखिए प्लेखनोव नोव जो है रूसी साम्यवाद का जनक कहा जाता है इसे। आइए क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखते हैं। देखिए निम्न में से कौन सी झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो तंजानिया और युगांडा के बीच में जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा ये विक्टोरिया झील बनाती है। देखिए विक्टोरिया झील जो है तंजानिया, युगांडा और केन्या के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है विक्टोरिया झील। ठीक है, देखिए विक्टोरिया झील से ही नील नदी निकलती है जो संसार की सबसे लंबी नदी है। देखिए नील नदी पे जो है दो चीज़ें याद रखिएगा, आसमान बांध जो है नील नदी पे ही है और नासिर झील भी जो है यह भी नील नदी पे है, तो इसे ध्यान में आप लोग रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट देखिए, मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है। तो मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, कहाँ पे है? तो ये हवाई द्वीप पे है। हवाई द्वीप, हवाई द्वीप पे एक और ज्वालामुखी है, किलायू ज्वालामुखी भी हवाई द्वीप पे ही है। कुछ ज्वालामुखी याद रखिएगा जो है, देखिए सिसिली द्वीप पे है माउंट एटना ज्वालामुखी, लिबरी द्वीप पे जो है स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी है और इक्वाडोर पे जो है कोटोपैक्सी ज्वालामुखी है। इसे ध्यान में आप लोग रख सकते हैं, ये एडिशनल जानकारी है आप लोग के लिए। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखते हैं। देखिए फ्रांस तथा स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत है। तो फ्रांस और स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत का नाम जो है पेरिनीज पर्वत है। पेरिनीज याद रखिएगा, पेरिनीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम जो है अनेतो है, अनेतो। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए, खुले नद मुखों के धसान से संबंधित तट है। खुले नद मुखों से धसान से संबंधित तट जो है इसे रिया कहा जाता है। इसका आकार जो है भी आकार का होता है, जब जल ऊपर से गिरता है तो भी आकार का बन जाता है, ये जो है इसे रिया कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी देखिए, सामाजिक विकास की तीन अवस्थाओं का सिद्धांत मूलतः किसने प्रतिपादित किया था? तो ये अगस्ट कम कॉम्टे ने किया था। इसे समाजशास्त्र का जनक भी कहा जाता है और तीन अवस्था जो है समाज विकास के लिए तीन अवस्था दिया था, याद रखिएगा, धार्मिक चरण, आचरण, आध्यात्मिक चरण और सकारात्मक चरण, ये तीन चरण थे सामाजिक विकास के। क्वेश्चन नंबर बेरासी देखते हैं। देखिए यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। देखिए सामाजिक स्थिरता और सामाजिक गतिकी का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? ये भी जो है अगस्ट कॉम्टे के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरासी तेरासी देखिए, निम्न वर्ग संस्कृति डैश का एक उदाहरण है। तो निम्न वर्ग संस्कृति जो है एक उप संस्कृति का जो है उदाहरण है। देखिए क्वेश्चन नंबर चौरासी जो है इसको नेग्लेक्ट करके चलिएगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा चेंजिंग हो गया है। अब यहाँ से जो है Current Affairs का क्वेश्चन शुरू होता है तो उसे ध्यान में रखिएगा। देखिए जुलाई 2023 में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? कौन सा उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के अध्यक्ष जो है एपी शाह एपी शाही है। तो एक बार आप लोग जरूर चेक कर लीजिएगा जब वीडियो चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं तो। देखिए क्वेश्चन नंबर छियासी देखिए, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश किसे घोषित किया गया है? तो इसे आइसलैंड को घोषित किया गया, आइसलैंड को। टोटल एक सौ तिरसठ देश है जिसमें भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां है। क्वेश्चन नंबर सतासी देखिए, देखिए उबिनास ज्वालामुखी में विस्फोट के कारण किस देश में आपातकाल की घोषणा किया गया? याद रखिए उबिनास ज्वालामुखी जो पेरू में हुआ है और इसके कारण जो है आपातकाल घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी देखिए, भारत के बाहर पहला आईआईटी परिसर किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो ये तंजानिया में किया जाएगा, आईआईटी मद्रास के द्वारा ये किया जा रहा है। आइए क्वेश्चन नंबर नवासी देखते हैं, नवासी छोड़ दीजिए, नब्बे देखते हैं। नई दिल्ली में भारत सिक्स जी अलायंस किसने लॉन्च किया? तो नई दिल्ली में जो है भारत सिक्स जी अलायंस जो है अश्विनी वैष्णव ने किया, अश्विनी वैष्णव जो रेल मंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे देखिए, शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में जो है इसकी अध्यक्षता किया था? तो ये भारत ने किया है। क्वेश्चन नंबर बिरानवे देखिए, देखिए सत्रह अठारह अगस्त 2023 को पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये गांधीनगर में किया गया था। देखिए तिरानवे जून 2023 में भारत ने किस देश को स्वदेश निर्मित मिसाइल कोवेट आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है? तो ये वियतनाम को दिया है, वियतनाम को। कौन सा? आईएनएस कृपाण। क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखिए, किस एजेंसी द्वारा 2023 में आठ राज्यों में ऑपरेशन ध्वस्त संचालन किया गया? तो एनआईए के द्वारा संचालन किया गया। आइए पंचानवे नंबर देखते हैं। देखिए युगो युगीन भारत राष्ट्रीय संग्रहालय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया गया है? तो युगो युगीन भारत में जो है ये नई दिल्ली में स्थापित किया गया है, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर छियानवे देखिए, जगनानुक चेबुदम कार्यालय कार्यक्रम किस राज्य में चलाया गया है? तो ये आंध्र प्रदेश में चलाया गया, आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे देखिए, three D printed super alloy यानी जी आर एक्स आठ सौ दस किस देश में ने विकसित किया है? तो ये अमेरिका ने किया है। आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे देखते हैं, किस भारत राज्य ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर पुरस्कार की घोषणा की है? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर पुरस्कार की घोषणा जो है तेलंगाना सरकार ने की है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देखिए, मार्च 2023 में किस देश में तीस वर्षीय तीस वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज किया गया? तो ये बरुंडी में किया गया है, जो दक्षिण अफ्रीका का एक देश है। देखिए टोटल निन्यानवे क्वेश्चन देख लीजिए। यदि आप लोग यहाँ तक पहुँच गए तो आप लोग जरूर, हम लोग हम विश्वास करते हैं कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए होंगे। जो नहीं भी किए हैं जरूर सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। आप लोग इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप मेरे टेलीग्राम पे जुड़िए। टेलीग्राम का लिंक जो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जुड़ के आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ये प्रैक्टिस सेट दो ही है, आप काफ़ी प्रैक्टिस सेट आते रहेगा आप लोग के लिए इसी तरह का। यदि आप लोग प्रोत्साहन देते हैं, कमेंट अच्छा करते हैं, आपको अच्छा लगता है तो अच्छा कमेंट करिए, नहीं लगता है तो फिर भी कमेंट करिए ताकि हम आगे से आने वाली वीडियो में इसको सुधार कर सकें। देखिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देख लेते हैं। एम डी पंद्रह बसों का प्रायोगिक परीक्षण और एम हंड्रेड, एम हंड्रेड मतलब होता है हंड्रेड परसेंट मिथेनॉल, मतलब हंड्रेड परसेंट मिथेनॉल के द्वारा जो है बसों का प्रयोग परीक्षण किया गया और इसका प्रोटोटाइप किस शहर में लॉन्च किया गया? तो हंड्रेड परसेंट मिथेनॉल से चलने वाले बसों का, का परीक्षण जो है किस देश में किया गया, किस राज्य में किया गया? तो ये बेंगलुरु में किया गया है। ठीक है, तो इसे ध्यान में रखिए। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन देख लीजिए, कैसा लगा वीडियो कमेंट करके आप लोग जरूर बताएं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जुड़ के आप पीडीएफ लेके पढ़ सकते हैं। चलिए, थैंक यू, जय हिंद।